ओगंद मुझे इस मिट्टी की मैं देश नहीं मिटने दूगा आज मैं चुरू आया हूँ तो कुछ पुरानी आदे भी ताजा हो रही है मैं जब 26 फरवरी 2019 में चुरू आया था तो उसी समय देश ने बाला कोट में एर स्ट्राइक की थी इसी गबंडिया गडबंदन के लोग हमारी सेना से शाओर्य के सबूत मांग रहे थे सेनाओं का पान देश का दिभाजन ये कॉंग्रेस पार्टी की पहचान है इंडी एलाइंस के लोग सब्ता में रहे इन्होंने हमारे जवानों के हाथ बांद कर रखे ये मोदी है ये नया भारत है ये नया भारत गर में गुश कर मारता है साथियों आज मैं चुरू आया हूँ तो कुछ पुरानी आदे भी ताजा हो रही है इससे पहले मैं जब 26 फरवरी 2019 में चुरू आया था तो उसी समय देश ने बाला कोट में एर्स्ट्राइक की थी हमने आतंकियों को सबक सिखाया था और तब मैंने जो शब्द कहे थे चुरू की धर्टी पर जिन शब्दों को मैंने दोहराया था मैं आज फिर एक बार इस वीरों की धर्टी पर आया हूँ तो मेरे उन भावों को दोहराता हूँ तब मैंने कहा था यही चुरू मैं कहा था सोगंद मुझे इस मिट्टी की सोगंद मुझे इस मिट्टी की मैं देश नहीं मिटने दूँगा मैं देश नहीं रुकने दूँगा मैं देश नहीं जुकने दूँगा मेरा वचन है बारत मा को तेरा शीष नहीं जुकने दूँगा लेकिन साथियों आपको याद होगा हमारी सेना ने जब सर्थिकल स्ट्राइक और एर स्ट्राइक की तब कॉंग्रियस और उसके साथ ही क्या भाचा बोल रहे थे इसी गबंडिया गडबंदन के लोग हमारी सेना से शौर्य के सबूत मांग रहे थे भाई और भेनों सेनाओं का प्मान देश का दिभाजन ये कॉंग्रियस पार्टी की पहचान है जब तक इंडी एलाइस के लोग सब्ता में रहे इन्होंने हमारे जवानों के हाथ बांद कर रखे दुश्मन हमला करके चला जाता था ये जवानों को जवाब देने की इजाज़त नहीं देते थे हमारे जवान One Rank One Pension की मांग करते थे कॉंग्रियस दे इसे भी पुरा नहीं होने दिया हमारी सरकार मनी तो हमने सहिनीकों को One Rank One Pension का अधिकार भी दिया और सीमा पर पलट मार करने की छूट भी खुली छूट दे दिये आज दुश्मन को भी पता है ये मोदी है ये नया भारत है ये नया भारत गर में गुश कर मारता है